नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल कुमार लूना ICC ACADEMY ABOHAR से। आज हम लोग जी Basic Maths का पेपर नंबर वन डिस्कस करने जा रहे हैं। आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं जिसमें मैथ आता है, ये सभी कॉम्पिटिटिव Exams के लिए बेनिफिशियल साबित होगा जी। तो इसमें पहला फार्मूला हम देख रहे हैं हंड्रेड बेस फार्मूला जी। तो देखिए हमें 108 को 104 से गुना करनी है जी। ये 100 बेस है तो 108 को हम 100 प्लस 8 बोल सकते हैं जी। नीचे वाला जो है जी 104 है तो इसको 100 प्लस 4 बोल सकते हैं। अब इसको हम गुना करेंगे, 8 गुना 4 कितना होता है 32, और 108 और 4 कितना होता है 112। ये आंसर आ गया जी। आप चाहो तो 104 प्लस 8 भी कर सकते हो तो भी 112 बन रहा है। आपकी नॉलेज के लिए ये जो क्रॉस का साइन है यानी मल्टीप्लिकेशन के लिए जो हम साइन इंडिकेट करते हैं ये यहीं से बना है। इसमें एक चीज गौर करने वाली है, पीछे हमेशा दो डिजिट रखने हैं। इसको हम नेक्स्ट एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। ये देखिए 106 गुणा 103 दे रखा है तो इसको हम 100 प्लस 6 लिख सकते हैं। तो इसको क्या बोल सकते हैं 100 प्लस 3। तो इसको गुणा करेंगे, 6 गुना 3 कितना हो गई 18, पीछे दो डिजिट आ गए हैं। 106 और 3 कितना हो गई 109। चाहो आप ऐसे भी कर सकते हो, 103 प्लस 6 109 ही बनेगा। तो आप क्या देख रहे हो, अगर आपको ये टेक्निक प्रॉपरली समझ आ जाती है, आप इसकी प्रॉपरली प्रैक्टिस करते हो, तो आपको इसके लिए बाद में कॉपी पेन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इसको ओरली भी कर सकते हो। जैसे देखिए 104 गुना 107, ये गुना करना है तो चार सात कितना हो गई 28, 104 और 7 कितना हो गया 111, आंसर आ गया जी। आगे देखते हैं, 115 गुना 108 करना है जी, इसका मतलब हो गया 100 प्लस 15। नीचे वाली फिगर क्या होगी 108 है, 100 प्लस 8, तो इसको हम गुना करेंगे, ये बन रहा है पंद्रह आठ 120। 120 में तीन डिजिट है, हम सिर्फ 20 लिखेंगे, एक को कैरी कर लेंगे। आपको मैंने बताया था यहां पे हमने दो डिजिट रखने हैं। अब आगे देखते हैं, 115 और 8 123, या फिर 108 प्लस 15 123, एक हमने कैरी किया था 124, तो आंसर क्या आ गया 12420।
फिर से देखिए, पंद्रह आठ एक सौ बीस है तो हमने सिर्फ 20 लिखा है, एक को कैरी किया हमने। 115 और 8 123 बना था, एक कैरी किया था, 124 इधर आ गया, तो 12,420 आंसर आ गया इसका। आगे देखते हैं, 104 गुना 102 करना है जी। इसको हम प्लस चार लिख सकते हैं क्योंकि 100 में से 4 ज्यादा है, नीचे 102 है तो इसको 100 प्लस 2 बोल सकते हैं। इसको गुणा करेंगे, चार दूनी आठ, अब आठ सिंगल डिजिट आ रहा है लेकिन हमें दो डिजिट रखने हैं तो यहाँ पे जीरो लिख देंगे। तो इसको कैसे लिखेंगे, जीरो आठ, एक सौ चार और दो एक सौ छह, दस हजार छह सौ आठ इसका मल्टीप्लीकेशन आ गया जी। देखो अगर आप जीरो नहीं लगाते हो तो सिर्फ दस सौ अठाठ बनेगा, जो कि हमें पता है गलत है क्योंकि सौ गुना सौ ही दस हजार होता है। इस चीज का आपने खास ध्यान रखना है, पीछे यहाँ पे दो डिजिट रखने हैं। ये फॉर्मूला बड़ा जबरदस्त है जी, इसको अगर आप प्रॉपरली अप्लाई करना सीख लेते हो तो बड़ा बेनिफिशियल साबित होगा। आगे देखते हैं, 207 गुना 203। अब देखिए ये 100 बेस फॉर्मूला है, हम इसको 200 के ऊपर अप्लाई करने जा रहे हैं, तो ये 200 प्लस 7 है, नीचे वाला जो है ये 200 प्लस 3 है, जैसे हमने 100 बेस में किया था वैसे हमने यहाँ पे किया है। तो 7 गुना 3 21, पीछे देखिए दो डिजिट आ गए जी। 207 और 3 210। बस यहाँ पे थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है। ये फॉर्मूला 100 बेस है, हमने 200 के ऊपर अप्लाई किया है, जो आगे वाली फिगर है इसको आप 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे। 210 गुना 2 420, पीछे वालों को नहीं आपने छेड़ना। फिर से देखिए जी, ये 207 है, इसमें प्लस 7 किया हुआ है, नीचे 203 है, इसमें प्लस 3 किया हुआ है, तो 7 गुना 3 21, ये दो डिजिट तो आ ही गए। उसके बाद 207 प्लस 3 210, 210 जो आया जी इसको हमने 2 से गुना किया है क्योंकि 200 का बेस लिया है हमने, तो यहाँ पे 420 आ गया। अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई कैरी होता तो 420 के बाद ऐड करना था, पहले नहीं ऐड करना। आगे देखते हैं, 306 दे रखा है जी, तो इसको हम प्लस 6 लिख सकते हैं, 300 प्लस 6 हो गया। नीचे 304 दे रखा है तो इसको हम प्लस 4 लिख सकते हैं, 300 प्लस 4 हो गया। इसको हमने गुना करने जी, 6 गुना 4 कितना आ गया 24, पीछे देखिए दो डिजिट आ गए हैं। 306 और 4 कितना आ गया 310। अब इसका बेस 300 है तो इसको 3 से गुना करेंगे, ये बन गया जी 930, तो इसका आंसर क्या आ गया 93,024।
इस फार्मूले को आप आगे 400 पर, 500 पर, 600 पर जैसे मर्जी अप्लाई कर लीजिए जी। प्रैक्टिस कीजिए इसकी ज्यादा से ज्यादा। आगे देखते हैं, इसी फार्मूले की हम आगे एक्सपेंशन करते हैं, हजार बेस ले लेते हैं जी। तो इसमें हम देख रहे हैं ये फिगर दे रखी है एक हजार नौ गुना एक हजार पांच। यहां पे हम लिख सकते हैं हजार प्लस नौ, यहाँ पे है हजार प्लस पांच, इनको गुणा करनी है हमने जी। नौ पांच जी पैंतालीस। अब गौर कीजिए, पीछे हमने हंड्रेड बेस किया था, हंड्रेड में पीछे दो जीरो थी, हमने पीछे दो डिजिट रखे थे। थाउजेंड में देखिए पीछे तीन जीरो हैं, तो पीछे तीन डिजिट रिक्वायर्ड है, तो जीरो पैंतालीस लिखेंगे यहाँ पे। आगे वैसे ही एक हजार नौ प्लस पांच एक हजार चौदह, आंसर आ गया जी। बस इसमें गौर क्या करना है, हंड्रेड में पीछे दो जीरो थी तो हमने पीछे दो डिजिट रखे थे, थाउजेंड में पीछे तीन जीरो आ गई है तो पीछे हमने तीन डिजिट रखने हैं। वैसे हम टेन थाउजेंड करेंगे तो चार डिजिट आएगा। आगे देखते हैं, एक हजार बीस गुना एक हजार बारह, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं जी, हजार प्लस बीस है, ये हजार प्लस बारह है। पहले तो इसको गुना करेंगे, बीस गुना बारह दो सौ चालीस। तो गौर कीजिए पीछे तीन डिजिट रिक्वायर्ड थे, तीन डिजिट आगे हैं जी। एक हजार बीस प्लस बारह एक हजार बत्तीस, ये हमारा आंसर आ गया जी। आगे देखते हैं, एक हजार तीन गुना एक हजार दो, ये बन गया जी हजार प्लस तीन, ये बन गया हजार प्लस दो। इसको गुना करेंगे जी, तीन गुना दो छह, तो इसको हम जीरो जीरो छह लिखेंगे जी। तीन डिजिट रिक्वायर्ड होते हैं, हमने तीन डिजिट बना ली जी। एक हजार तीन और दो कितना हो गया, एक हजार पांच, ये हमारा आंसर आ गया जी। आगे देख रहे हैं, एक हजार पच्चीस गुना एक हजार बारह, ये हजार प्लस कितना है जी, पच्चीस, नीचे है हजार प्लस बारह, तो हम गुना करेंगे पच्चीस गुना बारह कितना होता है, तीन सौ, पच्चीस बारी या तीन सौ। यहां पे आपको ये टेबल जितने ज्यादा आते होंगे उतने इजीली आप कैलकुलेशन कर पाएंगे। पीछे तीन डिजिट बन गए हैं जी। एक हजार पच्चीस प्लस बारह एक हजार सैंतीस, तो हमारा आंसर क्या आ गया एक या सैंतीस, पीछे तीन सौ जी। आगे देखते हैं। अब हम देख रहे हैं दो हजार पंद्रह गुना दो हजार बारह, इसको गुणा करने जी। तो ये फिगर दे रखी है हमें दो हजार प्लस पंद्रह, नीचे वाली फिगर को हम लिख सकते हैं दो हजार प्लस बारह। तो पहले तो हम इसको गुणा करेंगे, पंद्रह बारह एक सौ अस्सी। क्या देख रहे हो, पीछे तीन डिजिट हमने लिख लिए हैं जी। दो हजार पंद्रह प्लस बारह ये होता है दो हजार सताईस। लेकिन जैसे कि मैंने आपको हंड्रेड बेस में बताया था, टू हंड्रेड में हमने दो से गुना की थी और थ्री हंड्रेड में तीन से गुना की थी, तो ये थाउजेंड बेस है। तो इसमें दो हजार के लिए हम क्या करेंगे, इसको दो से गुना कर देंगे, ये बन जाएगा चालीस सौ चौरंजा। तो ये हमारा आंसर आ गई। आगे देखते हैं, तीन या सात गुना तीन हजार चार, तो इसको जी तीन या सात को प्लस सात लिख सकते हैं, नीचे वाले ही तीन या प्लस चार लिख सकते हैं। सात चौका जी अट्ठाईस, तो इसको जीरो अट्ठाईस बना देंगे हम, क्योंकि हमें तीन डिजिट रिक्वायर्ड है पीछे। तीन या सात और चार तीन हजार ग्यारह, तीन हजार ग्यारह को कितने से गुना की जाएगी अब तीन से, ये बन गया जी नौ हजार तैतीस। ये हमारा आंसर आ गया। आगे देखते हैं, इसी को आप चाहो तो ये टेन थाउजेंड बेस पे भी अप्लाई कर सकते हो, इतनी ज्यादा वैसे हमें जरूरत पड़ती नहीं है, फिर भी आप देख सकते हो। तो इसको हम देख रहे हैं दस हजार सात गुना दस हजार दो, इसको आपस में गुना करनी है जी। तो इसको मैं प्लस सेवन लिख रहा हूं, इसको ये प्लस टू लिख देते हैं। तो सात गुना दो कितना हो गई चौदह। जैसे कि मैंने आपको बताया था इसमें चार जीरो आ गई हैं, तो पीछे कितने डिजिट रिक्वायर्ड है चार, तो आगे दो जीरो और लगा देंगे। पीछे वाली फिगर क्या बन गई जीरो जीरो चौदह, इधर प्लस करेंगे दस या सात प्लस दो दस हजार नौ, ये हमारा आंसर आ गया पूरा। आगे देखते हैं दस हजार पच्चीस गुना दस हजार बीस, इसको गुना करनी है हमने जी। तो इसको हम दस हजार पच्चीस को प्लस पच्चीस लिख सकते हैं, दस हजार बीस को प्लस बीस लिख सकते हैं। पच्चीस गुना बीस कितना आते हैं पांच सौ, पीछे तीन डिजिट बन रहे, आगे एक जीरो लगा देंगे, चार डिजिट हो गए जी। दस हजार पच्चीस प्लस बीस दस हजार पैंतालीस, ये हमारा आंसर बन गया। क्या देख रहे हो जी, ज्यादा से ज्यादा आपको फाइव सेकेंड लगेंगे ये क्वेश्चन करने के लिए। आगे देखते हैं, इसमें हम देख रहे हैं टेन बेस फॉर्मूला।
टेन बेस है तो क्या देख रहे हो जी, पीछे एक जीरो है तो एक डिजिट आएगा। तेरह गुना बारह करना है हमने जी। तेरह को हम प्लस तीन लिख सकते हैं, बारह को हम प्लस दो लिख सकते हैं, तो क्या बना तीन गुना दो कितना आ गया छह, एक डिजिट रिक्वायर्ड था छह लिख लिया हमने। तेरह और दो कितना होता है पंद्रह, चाहे बारह और तीन पंद्रह कर लो एक ही बात है। एक सौ छप्पन आंसर आ गया इसका। आगे देखिए सोलह गुना चौदह करना है हमने जी। सोलह को हम दस प्लस छह लिख सकते हैं, नीचे जो है जी चौदह है इसको दस प्लस चार लिख सकते हैं। छह चौका चौबीस, सिर्फ चौका लिखेंगे, दो को हम कैरी करेंगे क्योंकि पीछे एक डिजिट रिक्वायर्ड था। सोलह और चार बीस और दो कैरी किया हुआ था, बीस और दो बाईस, दो सौ चौबीस हमारा आंसर आ गया जी। आगे देखते हैं हंड्रेड बेस फॉर्मूले हम दोबारा देख रहे हैं जी। छियानवे गुना चौरानवे करना है। अब गौर कीजिए, पहले हम सौ प्लस वाली फिगर ले रहे थे, अब सौ माइनस वाली फिगर है। ये छियानवे जो है इसको हम सौ माइनस चार बोल सकते हैं, चौरानवे जो है इसको हम माइनस छह बोल सकते हैं, यानी सौ से जितना कम पड़ रहा है वो फिगर आप यहां पे लिख लीजिए। छह गुना चार करेंगे कितना आ गए चौबीस। अब पीछे हमारे लिए दो डिजिट रिक्वायर्ड थे, छियानवे में से छह गए, अब माइनस का साइन है तो माइनस कर देंगे। छियानवे में से छह गए जी नब्बे, नब्बे सौ चौबीस या नौ या चौबीस, या फिर चौरानवे में से चार कम कर लो तो भी नब्बे आएगा। आगे देखिए अट्ठासी गुना तिरानवे जी, अट्ठासी को हम लिख सकते हैं सौ माइनस बारह, तिरानवे को लिख सकते हैं जी सौ माइनस सात, तो इसको गुना करेंगे बारह सात चौरासी, तो पीछे दो डिजिट रिक्वायर्ड थे चौरासी आ गया। अट्ठासी में से सात गए जी इक्यासी, या तिरानवे में से बारह कम कर सकते हो, इक्यासी चौरासी हमारा आंसर आ गया जी। आगे देखते हैं वन थाउजेंड बेस फॉर्मूले पे भी इसको लागू करके देखते हैं। नौ सौ अट्ठासी गुना नौ सौ पचासी, क्या देख रहे हैं ये हजार में से बारह कम है, नौ सौ पचासी जो है हजार में से पंद्रह कम है, तो इनको गुना करनी है। थाउजेंड बेस है तो पीछे तीन जीरो है, पीछे तीन डिजिट आएंगी। पंद्रह बारिया एक सौ अस्सी, तो पीछे तीन डिजिट आ गए हमारे पास जी एक सौ अस्सी। नौ सौ अट्ठासी में से पंद्रह कम कीजिए जी नौ सौ तिहत्तर, तो हमारा आंसर आ गया जी। चाहे तो आप नौ सौ पचासी में से बारह कम करके भी लिख सकते हो, तभी नौ सौ तिहत्तर ही आएगा। आगे देखिए नौ सौ अस्सी गुना नौ सौ पचहत्तर, नौ सौ अस्सी जो है जी ये हजार में से बीस कम है, नौ सौ पचहत्तर जो है हजार में से पच्चीस कम है।
तो इसको हम गुना करेंगे, पच्चीस गुना बीस कितना हो गई, पांच सौ। पीछे तीन डिजिट रिक्वायर्ड थे, तीन डिजिट बन गए जी। नौ सौ अस्सी में से पच्चीस कम करनी है जी, नौ सौ पचवंजा, तो ये हमारा आंसर आ गया। या नौ सौ पचहत्तर में से बीस कम कर लीजिए। तो क्या देख रहे हो जी, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको प्रैक्टिस चाहिए। अपनी खुद की स्टेटमेंट बनाइए और उसको मल्टीप्लाई कीजिए। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा ये टिप्स पे आ जाएगा। जो भी आप रकम लिखो, बस इतना जरूर ध्यान में रखना उसका आपको टेबल आना चाहिए। अगर आपको यहाँ पे मान लो पंद्रह गुना बारह ही नहीं करना आ रहा तो आपके लिए बड़ी मुश्किल आ जाएगी जी। बेटर है जी ज्यादा नहीं तो बीस तक जरूर टेबल कर लीजिए, तो इससे आपका काम जी काफी हद तक आसान हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए जी। Thank you.